दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको दुनिया की सबसे ऊंची इमारत एफिल टावर के बारे में बताने जा रहे हैं, जो जल्द ही भगवा रंग में रंगने वाला है। 22 जनवरी को अयोध्या के राम मंदिर में जो प्राण प्रतिष्ठा होना है, उसके लिए पूरे भारत में एक अलग ही चमक और रौनक नजर आ रही है। हर गली मोहल्ले में उत्सव का माहौल है। हर आम से खास आदमी को बस रामलला का इंतजार है। इस वक्त बिहार का मिथिला हो या फिर कर्नाटक का रामनगर जिला, हर जगह पर लोगों की धूम नजर आ रही है। पर आपको बता दें कि यह उत्सव केवल भारत में ही नहीं बल्कि अयोध्या से 7000 किलोमीटर दूर पेरिस तक पहुंच गया है और प्राण प्रतिष्ठा से एक दिन पहले यहां यात्रा निकाली जाएगी। दरअसल पेरिस में रहने वाले भारतीयों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है, जिनके लिए 21 जनवरी को अयोध्या मंदिर महोत्सव के तहत भगवान राम की महिमा का जश्न मनाने के लिए कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा, जिसमें काफ़ी मात्रा में लोग शामिल होंगे। इस यात्रा के तहत सबसे पहले राम रथ यात्रा होगी, जिसे फ्रांसीसी राजधानी के मुख्य बिंदुओं पर ले जाया जाएगा। उसके बाद लोगों के बीच प्रसाद का वितरण करके प्लेस डी ला चैपल से 12 बजे राम रथ यात्रा शुरू होगी और दोपहर 3 बजे उसकी समाप्ति प्लेस डी ट्रोकैडेरो पर होगी, जहां पर एफिल टावर है। इस दौरान पूजा आरती तो होगी ही, साथ ही साथ भगवान राम का बहुत बड़ा पोस्टर और बैनर भी नजर आएगा, जो एफिल टावर के आसपास के क्षेत्र में लगाने का प्रबंध किया गया है। इस सांस्कृतिक कार्यक्रम के दौरान भगवान राम के गीत भी प्रस्तुत किए जाएंगे। इसके लिए कई संतों को भी निमंत्रण दिया गया है। यह भारतीय संस्कृति की पहचान है, जिसने दुनिया के कोने-कोने में अपने बीज बोए हैं। यही वजह है कि भारत के साथ-साथ विदेश में रहने वाले भारतीयों के लिए भी इस दिन का महत्व और भी ज़्यादा खास हो गया है। ऐसी और जानकारी के लिए देखते रहें अच्छा जी डॉट कॉम।